नमस्कार मित्रो आपका स्वागत है आप ही की चैनल एड वाल्यू टू लाइज में आज का विशे है नेट्वर्क मार्केटिंग क्या है वोट इस नेट्वर्क मार्केटिंग नेट्वर्क मार्केटिंग बिजनस में डिस्ट्रिबूशन का एक मॉडल है और ये मॉडल जो है ये पुराने मॉडल के ऑपोजेट या अलग से हटके है इसमें जो कमपनी होती है वो प्रोडक्ट या सर्विसेज खुदके बनाए हुए को डिस्ट्रिब्यूट करती है मार्केट करती है अपने डिस्ट्रिब्यूटर्स के थुरू अब ये डिस्ट्रिब्यूटर्स कौन होते है तो ये इंडिविज्वल होते है ये एक मनुश्य होता है जो इनका डिस्ट्रिब्यूटर बनता है एक इंडिपेंडेंट बिजनस सोनर बनता है अब काम्पनी क्या करती है कि एक साइड में कम्पनी एक खुद का ओफिस होगा खुद का एक मैनुफैक्टरिंग यूनिट होगा एक जगह पर हो सकता है दूसरी अलग कंट्री में अलग हो सकता है अलग एक ओफिस एडिशन सब्सक्राइब और back end में एक support system होता है एक website होती है फिर goods distribute करने का supply chain एक model process होता है और front end में जो ये individual होता है ये जो मनोश्य होते हैं ये एक इंसान जो होते हैं ये खुद वो product consume करते हैं company के और अपने जैसे like minded लोगों को जो अपने जैसी एक विचारधारा रखते हैं ऐसे लोगों को ये ढूंते हैं उनको ये product ये process ये model समझाते हैं और अगर अगले व्यक्ति को वो समझ आती है मान जाता है तो उसको अपने team में जोडते हैं ठीक है तो इस तरीके से team का बनना is called network और company ऐसे कई network खड़े करती है बनाती है तो इसमें जो distributors होते हैं जो members होते हैं ठीक है वो representative होते हैं brand ambassador होते हैं product के services के companies के और उससे पहले होते हैं खुद के because they consume those products they apply those products in their day to day life and they bring change in their life so वो खुद use करने के बाद use करने के साथ साथ उस product को उस service को market करते हैं ठीक है तो दो फायदे होते हैं member के एक के उसका खुद का network बढ़ता है जैसे जैसे ढूनता जाएगा वैसे वैसे उसका network बढ़ेगा अब जैसे Mr. A ने Mr. B को अपनी team में जोड़ा तो उसके बाद क्या होगा कि Mr. A और Mr. B दोनों ही members ढूनेंगे जो अपने जैसे like-minded होंगे जिनको interest होगा उस तरीके की products को use करने में उस तरीके की एक business model का part बनने के लिए तो वो जूड़ते जाएगे तो इस तरीके से दो दूनी चार चार दूनी आठ और इस तरीके से वो equation बढ़ता जाएगा अब लोग क्यों जूड़े होता क्या है कि अगर आप traditional business कोई भी करना जाते हो तो बहुत पूंजी लगती है बहुत capital लगता है और बहुत समय लगता है पर यहां पे जैसे मैंने पहले का कि company जो है वो पूरी व्यवस्ता एक साइड में करके रखती है offices बना के रखती है खुद के warehouses होते हैं जहांसे माल deliver होता है और website होता है portal जो होता है जहां पे हर एक member को access दिया जाता है तो member का काम है company को products को आगे ले जाए और company का काम होता है कि अपने member की जो demand है requirement है उसको fulfill करे तो यहां पे जो member है वो company का employee नहीं है वो एक स्वतंत्र business operator है तो वो एक independence वाला element आता है एक bonding वाला element मतब वो जो बंदूवा मजदू type वाला जो है नौकरी में सुबह जाओ रात को आजाओ सुबह जाओ रात को आजाओ वो वाला element नहीं होता है दूसरा जैसे यह आपका business है कि आपने company जो product service प्रवाइड करती है आपने आगे बेचना है आपने आगे members को अपने team में जोड़ना है और ज्यादा products बेचने है तो जितनी आपकी effort होगी जितनी आपकी team की effort होगी company आपका ध्यान रखेगी company आपको commissions पे करेगी और अलग-अलग structure के हिसाब से commissions होते है rewards होते हैं तो आपकी जो मेहनत है that is directly proportional to the rewards that you get अब आप नौकरी कर रहे हो आट गंडे नौकरी कर रहे हो आट के आपने अगर 16 भी घंडे कर लिए तो आपकी income क्या बढ़ेगी जितनी है उतनी रहेगी marginally थोड़ी सी बढ़ी तो बढ़ी अगर आप overtime पर वो overtime is not available to the office class it's always available to the worker class worker class की salary वैसे ही कम होती है तो यह वाले चैनल में आप जितनी महनत करो दिमाग लगा के अपने आपको improve करके अपना personal development करके अपना knowledge base बढ़ा के अपने आपको presentable करके आपकी income बढ़ती जाएगी बढ़ती जाएगी और जैसे जैसे आपकी team जैसे जैसे आपका network बढ़ेगा आपकी income और बढ़ती जाएगी because आपने क्या करा आपने like-minded लोगों को ढूड़ा अपने साथ जोड़ा और company के products के distribution में आपने addition करा है बढ़ती करा ही तो company आपको वैसे reward करेगी तो जो जो इस तरीके के model में जुड़ता जाता है distribution बढ़ाते जाता है तो company आपका ध्यान रखती है और आपकी income आपकी overall growth बढ़ती है as simple as that company का क्या फाइदा company का फाइदा यह है कि company को सिर्फ focus करना है अपने products को manufacture करना और उसको improve करना कि अब distribution का जो है वह एक तरीके से वह outsource हो गया to the members members के पास basically अपना network बढ़ाने के अलाबा और कोई ज्यादा को challenge या responsibility या stress नहीं होता और आप अपनी मर्जी से अपनी अच्छा अनुसार जितना समय आपको देना है आप दे सकते हो आपकी existing priorities के साथ में उसको mix करके आप आगे बढ़ा सकते हो दूसरा company की presence normally एक country में ना होते हुए multiple countries में होती है तो अगर आप as a network marketer as a member आपने उस country में अपने कोई जानने वाले को नहीं जानने वाले को अगर team में आपने जोड़ा और अगला भी अगर आपी की तरह मेंती निकला और वो भी team बढ़ाते गया तो उस country में उस member के थुरू आपका network बनता जा रहा है तो यह एक नए जमाने का नए एक हिसाब का distribution model है हर व्यक्ति को यह एक open-ended opportunity है कोई bias नहीं है अगर आप गोरे हो काले हो बड़े हो चुट हाँ 18 के उपर की age होनी चाहिए बट आप doctor हो अनपढ़ हो आपको driving आती है driving नहीं आती है आपको कोई भाशा आती है कोई भाशा नहीं आती है आपकी बस सिर्फ एक इच्छा शक्ति होनी चाहिए कि मुझे यह करना है और निरंतर आपने उसके उपर काम करना है मैनत करनी है दिन में आप एक घंडा consistently इसके उपर मैनत करो हफते में 4-5-6 घंडे कर लो 8-10-12-15-20-30 घंडे कर लो आपकी जितनी capacity आप करो और उसका return जो आपको जमाना पढ़ता है आपको जो भोग है जो बलिदान है जो योगदान है वो देना पढ़ता है तो वह आप एक बार इन्वेस्ट करें और शुरू का समय आपने investment का डाल दिया प्रॉपरली फिर आप ग्रोथ इस देस लिमिट टो देग्रोथ और यह पिछले यह industry चल रही है कहीं US में शुरू हुई थी और आज लगबग दुनिया भर में इसका पसराव है इसका एक spread है और आज के इस modern digital world में network marketing का जमना और network marketing का growth होना बहुत सुभाविक है क्योंकि जितना automation बढ़ते जा रहा है जितना computerization बढ़ते जा रहा है उतना jobs मिलना और job में sustain रहना यह possible नहीं है Companies की खुद की जो life cycle है वो short होती जा रही है तो जब company की खुद की अगर life cycle short होती जा रही है तो आपकी हमारी क्या भी साथ है अब एक example दो example देता हूं आपको Kodak करके company थी जो photography के products बनाती थी कहा है चली गई दूसरा example आपको देता हूं मोबाइल की company थी अपनी नोकिया जब चला धुम चला उसके बाद खतम कितने साथ एक दशक डेट दशक ज्यादा सज्यादा नहीं होता इस तरीके से technology-driven company या कोई सा भी एक काम नना देख लो आप दुकाने देख लो आप छोटे से बिजनस चोटे-छोटे बिजनस भी देख लो तो many more businesses are going automation way तो जो अपने cost को minimum रखेगा, services ज्यादा देगा, competition में हमेशा ही change को adapt करेगा, वो company survive करेगी, पर that is very tough, तो यह तो company की बातें कर लिए हमें, आप और मैं क्या करें, हमारी तो day in day out बढ़ती है, family बढ़ती है, responsibilities बढ़ती है, खर्चे बढ़ते हैं, inflation बढ़ता है, how do we cope, how do we cope, income और तंखा या salary जो है, वो तो ऐसे नहीं बढ़ती, जितना inflation और खर्चे बढ़ते हैं, तो वो gap को आप कैसे पूरा करोगे, दोनों आप चलो job कर लो, husband and wife, but jobs की security नहीं है, income growth नहीं है, तो फिर आप क्या करोगे, कैसे करोगे, और life को इसी तरीके से जी होगे, paycheck to paycheck बोलते हैं, English में, तो ऐसे नहीं होता है, फिर वो आपने job करी, life पूरी खतम कर दी, ना अपने लिए कुछ करा, ना growth करा, ना assets buy करे, अब assets से properties हो गई, से gold हो गया, से government के bonds हो गई, या promissory notes हो गई, जो एक security है, आने वाले दिनों में, आपके जो खर्चें उसको कैसे sustain करोगे, जब income नहीं रहेगी, और age बढ़ चुकी होगी, तब दवाईयों के खर्चें लग जाएंगे, तो फिर कैसे करोगे, investment करने के लिए income चाहिए, income, single income होती नहीं है, double income चलती नहीं है, so this is the age to have multiple incomes, एक income पे डिपंड रहना तो मू रखता है, तो कैसे करोगे, और दिन के जो 24 गंडे वो हरे के लिए सेम है, So, what is option? Network marketing is one of the best option available out there today, and hopefully, my gut feel says, hopefully, ये काफी लंबे समय तक ये option, ये solution, ये चैनल रहेगी. So, the sooner you understand about it, the sooner you get into it, the sooner you adapt it, the sooner you start practicing it, as in learning and practicing it, it's better, man, it's good for you. और कोई भी, वैसे भी तो हम बड़ी-बड़ी बाते हागते हैं, कि कोई भी काम बड़ा चुटा नहीं होता, तो अगर आप तेल साबून बेशते हो, अगर आप शैंपू या क्रीम या लोशन पोशन बेशते हो, या आप energy बेशते हो, या आप oil बगरा कुछ बेशते हो, थूर नेटवर्क मार्केटिग, वाद इस इस यो? तो आप जहां पे हो और नेटवर्क मार्केटिग अगरा आप चानल में अटर होते होते हो, आप अपने आप में काम करोंगे एपने आप पे काम करोंगे और एपने आप पे उप्रोव। आप जहां थे और आपकी लिटेंखर कुछ भी कुछ भी हो और Спकुछ नण плох marketingmill इंप्रूव कर अब AG अगर पैसे ना भी कमाओ मालो आपने दो साल दिये, तीन साल दिये, आपने कुछ भी नहीं कमाया in monetary terms, financial terms, पर जो खुद का transformation है न, वो यकीनाँ 200%, 200% will have a positive impact on you, आप positive रहे, सोचे, and start getting into it, soonest the bestest, वो company के अलग-अलग model होते है, commission, compensation plan होता है, यह होता हो, that all can be learned, अब इसके बात का जो मैं video बनाऊंगा, वो companies को कैसे find out करे, कैसे समझे, select करे, वो मैं पताऊंगा, बट इस video में, what is network marketing, network marketing is one of the best things in today's time, for anybody and everybody, for anybody and everybody, just आपको, अपने आपको open करना है, अपने दिमाग को, अपनी सोच को, और इसको अपनाना है, आप नहीं करोगे, यह तो काम चलता रहेगा, और बढ़ता रहेगा, बहुत से लोग इसको अपना रहें, आगे बढ़ रहें, आपने नहीं क्या पीछे रहें, आप अल्रेड़ी पीछे हो, रहें क्या जाओगा, आप अल्रेड़ी पीछे हो, तो कोई शरम ना करिये, कोई जादा सोचने की आवश्यक्ता नहीं है, अपना माइंड ओपन करें, इसको एक्सेप्ट करें, समझें इसको, हाँ, ग्रीड में ना आजाए, ये कोई क्विक रिच बनने की स्कीम नहीं होती इसमें, महनत लगती है, पसी ना निकलता है, फिजिकल भले ही ना निकलता है, मेंटली निकलता है, इमोशनली निकलता है, इसको अपना है, आपने इसको अपना है, आपने इसको शुरू करना है, इसका आरंभ करना है, अब और ही पीछे है, क्रिपया, इसको अपना है, लर्न करें, पैक्टिस करें, और रेस में फिर आ जाए, और दोड़ लगा है, योर नेक्स जनरेशन विल थैंक यू फोर दिस, ट्रस्ट मी, आपकी जो आने वाली पीडिया है न, ये आपको धन्यवाद करेंगी, आप हो या नहीं हो, कि मेरे पुर्वा जो ने ये काम किया, बहुत सही किया, इस हद तक की इसकी इंपोर्टन्स है, रेलेवेंस है, तो मैं इसी के साथ इस वीडियो को समाप्त करूंगा, आपके कमेंट्स अपेक्षा करूंगा, थमजब अपेक्षा करूंगा, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन भी प्रेस करें, ताकि अगले वीडियो जब मैं डालूं, तो यू रेसीव नोटिफिकेशन, सुनें, समझें, दन्यवाल, आपका दिन बहुत अच्छा रहे, मंगल में रहे, और आप हमेशा आगे बढ़ें, थेंक्यू.